Welcome to e dictation. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको मिलता है प्रतिदिन पांच डिक्टेशन बैक टू बैक और स्पीड रहती है सत्तर से लेकर एक सौ दस शब्द प्रति मिनट की और टाइमिंग सुबह छः बजे। तो इसके कुछ आउटलाइंस हैं जो डिक्टेशन बोलने जा रहे हैं या फिर जो डिक्टेशन आप लिखने जा रहे हैं उसकी आउटलाइंस कुछ इस प्रकार हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि ये आउटलाइंस बने कैसे हैं। पहला वर्ड है सुधार की दिशा में, तो लाइन काट के हमने सुधार लिखा एंड की दिशा का रूल हमने स्टेनो स्पीडी रूल से यहाँ पे रूल अप्लाई कर दिया। नेक्स्ट है एक अरसे से, तो एक अरसे से हम दो तरीके से लिख सकते हैं, या तो आप लिखें एक के लिए क बनाएं और फिर अरसे से के लिए र और स लिख दें और फिर से, यानी मतलब एक के लिए और फिर से के लिए पूरा स बनाया है और से लिख दिया है। लेकिन अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है तो सेकंड बनाया गया है एक का शब्द चिन्ह और र और स और फिर से के लिए स का सर्कल। तो आपको जो अच्छा लगे आप वो बना सकते हैं। वैसे दूसरा ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन पहला मैंने शॉर्ट करने का प्रयास किया है। नेक्स्ट है इंतज़ार किया जा रहा है। इंतज़ार, बहुत लोग इंतज़ार कई तरीके से लिखते हैं, सबकी अपनी अपनी पसंद होती है। तो इंतज़ार हमने लिखा है लाइन काट के त और ज में र, तो इंतज़ार एंड इसमें हमने लिखा है कम क्या किया का शब्द चिन्ह और जा रहा था, ज को बड़ा करेंगे तो उसमें रहा रही रहे जुड़ता है और था जोड़ दिया है। नेक्स्ट निर्मला सीतारमण, ये बहुत बार डिक्टेशन में आया है और मैंने बताया भी है और यहाँ फिर से बता दे रही हूँ। न में र लगा के निर्मला और उसी में सीता जोड़ दिया है और रमण के लिए र से काट दिया है। नेक्स्ट है सरकारी बैंक। सरकारी भी दो प्र, सरकार दो प्रकार से लिखे जाते हैं, तो हमने ये वाला फर्स्ट प्रकार लिखा है, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो सरकार और ब से काट दिया है तो बैंक, यानी सरकारी बैंक। नेक्स्ट है पर्याप्त माने जा रहे हैं, तो पर्याप्त का शब्द चिन्ह हमने यहाँ पे लिखा है एंड माने जा रहे हैं, मन मान माने जो शब्द चिन्ह होता है माने, और इसमें ज को बड़ा कर दिया तो जा रहे और हैं जोड़ दिया है। और एक ही मात्रा के लिए हमने यहाँ पे डॉट लगा दिया है ताकि एक ही मात्रा अच्छे से पढ़ी जाए। नेक्स्ट जो है वो देखना यह है कि अभी मैंने बताया था देखना दो तरीके से लिखे जाते हैं, एक तो नौ का आंकड़ा लगाकर, और अगर हमें उसमें यह है कि ये है कि जोड़ना है तो उसके लिए देखना लिखेंगे नौ का आंकड़ा नहीं पूरा लिखेंगे तो देखना एंड इसमें यह है कि जोड़ देंगे। नेक्स्ट है सुनिश्चित किया जाना चाहिए, तो सुनिश्चित लिखेंगे जैसे सुनिश्चित आप लिखते हैं, और उसके बाद उसी में हम किया का शब्द चिन्ह और जाना और न की तरफ चाहिए का चाप लगाएंगे तो ना पढ़ा जाता है, यानी ज चाहिए नहीं होता, ना की तरफ हमने चाप लगाया तो जाना चाहिए एंड की का थोड़ा सा डैश लगा दिया है। नेक्स्ट दिवाला निकल गया। अब देखिए दिन दी दिया का शब्द चिन्ह होता है, वहां से हमने लाइन काट के दी लिख दिया और वाला वाली वाला उपसर्ग प्रत्यय से हमने यहाँ पे उसमें जोड़ दिया है, तो ये हो गया दिवाला। और निकल और गया के लिए य का हुक लगा देते हैं, आंकड़ा लगा देते हैं। नेक्स्ट है प्रतिस्पर्धा। प्रतिस्पर्धा दो तरीके से लिखी जाती है, या तो आप प्रति लिख के स और धा लिख सकते हैं, या फिर प्रति और इस अस स लिखते हुए प में र लगाते हुए द लिख सकते हैं, तो वो भी पढ़ा जाता है। तो हमने यही अप्लाई किया है। एंड इसमें क र और न की तरफ चाहिए का चाप लगाएंगे तो न जोड़ा जाता है, यानी करनी चाहिए। नेक्स्ट है उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, तो उम्मीद के लिए म और द उम्मीद हो गया, और फिर नहीं और र उसी की तरफ र लिखते हैं तो उसमें आ, ख और ख जुड़ जाता है, तो उम्मीद रख और नी चाहिए हमने लिख दिया, यानी न लिख के चाहिए का चाप लगा दिया है। नेक्स्ट है राजनीतिक हस्तक्षेप से, से तो राजनीतिक आप जैसे लिखते हैं एंड इसमें हस्तक्षेप से जोड़ सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो राजनीतिक अलग लिख के हस्तक्षेप से, ये दोनों तो साथ ही रहेगा, तो आप इसे अलग लिख सकते हैं। नेक्स्ट है दिला रही है, तो दिला रही है यानी दिन दी दिया से लाइन काट के दी हो गया, और ल को बड़ा करेंगे तो रहा रही रहे पढ़ा जाता है, और रही और है, है और की का हुक लगा देंगे। नेक्स्ट है मुक्त हुआ जा सकता है, तो मुक्त लिखेंगे म और क और त का आंकड़ा और ये हुआ और जा सकता है जोड़ देंगे। नेक्स्ट है धीमी विकास दर है, इसे हमने एक साथ लिखने का प्रयास किया है। लाइन काट के लिखेंगे तो ई की मात्रा पड़ी जाएगी धी मी, और विकास के लिए क और स जोड़ दिया है और थोड़ा सा हुक निकाल के ताकि द में र भी हम इसमें जोड़ सके, क्योंकि वैसे अगर स के आंकड़े में हम जोड़ेंगे तो द में ल बन जाएगा, इसलिए छोटा सा हुक निकाल के और द र और है इसमें है का आंकड़ा लगा दिया है। नेक्स्ट है चिंतित करने वाला है, तो च को लाइन काट के चिंता जैसे लिखते हैं उसमें वैसे ही हम त का आंकड़ा लगा देंगे। ये भी रूल मैं अभी जल्दी लाने वाली हूँ कि चिंता, चिंतित, चिंतन, ये सब जो वर्ड होते हैं उन्हें हम कैसे लिखें। कुछ वर्ड्स तो मैं लेकर आई हूँ, लेकिन सारा सारा रूल एक ही वीडियो में समाहित करना पॉसिबल नहीं होता है। तो और फिर कर करके करना और वाला उपसर्ग प्रत्यय से और है का आंकड़ा लगा दिया है। नेक्स्ट लास्ट है अनभिज्ञ नहीं हो सकती है, अनभिज्ञ के लिए न भ और ग फिर य का आंकड़ा अनभिज्ञ नहीं हो सकती, इसमें हमने जोड़ दिया है।
और अब टाइम है डिक्टेशन का, तो तैयार हो जाइए क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और सीधा डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे सत्तर WPM से। तो जो लोग सत्तर WPM लिखना चाहते हैं वो कंटिन्यू रख सकते हैं, अदरवाइज़ जो लोग अस्सी WPM या नब्बे या सौ या एक सौ दस लिखते हैं वो वीडियो को उसी हिसाब से स्किप कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सत्तर WPM डिक्टेशन। और हाँ, बता दूं पहले कि कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट किया है कि मैडम की आवाज़ में भी डिक्टेशन दिया जाए, तो हम यहाँ पर देंगे आपको सौ WPM और एक सौ दस शब्द पी एम मैडम की आवाज़ में, यानी मैं रिकॉर्डिंग करूँगा सिर्फ नब्बे WPM तक। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं सत्तर WPM से। सत्तर WPM डिक्टेशन स्टार्ट होगा ठीक तीन सेकंड बाद। दस सरकारी बैंकों की विलय का फैसला बैंकिंग सुधार की दिशा में एक बड़ा कदम है। ऐसे किसी फैसले का एक अरसे से इंतजार किया जा रहा था, क्योंकि देश में दो दर्जन से अधिक सरकारी बैंक होने का कोई औचित्य नहीं बनता। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की दस बैंकों का विलय चार बैंकों में करने की घोषणा का मतलब है कि अब देश में एक दर्जन सरकारी बैंक ही रह जाएंगे, क्योंकि चार पांच सरकारी बैंक ही पर्याप्त माने जा रहे हैं। इसलिए देखना यह है कि भविष्य में बैंकों की संख्या में और कटौती होती है या नहीं। जो भी हो, कम से कम अब यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि सरकारी बैंक उन समस्याओं से न ग्रस्त होने पाएं जिनके चलते एक तरह से उनका दिवाला निकल गया। शेष सरकारी बैंकों को न केवल एक दूसरे तरीके से बल्कि निजी क्षेत्र के बैंकों से भी प्रतिस्पर्धा करनी चाहिए। इससे भी जरूरी यह है कि उन्हें जनता के पैसे से खुद को उबारे जाने की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए।
इसी के साथ यह भी आवश्यक है कि वे बेजा राजनीतिक हस्तक्षेप से मुक्त रहें और कर्ज बांटने का काम इस तरह करें कि उसे वसूल भी कर सकें। हालांकि सरकार यह भरोसा दिला रही है कि सरकारी बैंकों के एनपीए में सुधार आया है, लेकिन इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि फंसे कर्ज की वसूली अभी भी चिंता का विषय बनती रहती है। इस चिंता से तभी मुक्त हुआ जा सकता है जब सरकारी बैंकों को फंसे कर्ज के मामले में जवाबदेह बनाया जाएगा। इसके लिए जरूरी हो तो नियम कानूनों में बदलाव किया जाना चाहिए। बैंकों में विलय की घोषणा एक ऐसे समय हुई जब अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर में भारी गिरावट सामने आई। चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में विकास दर घटकर पाँच प्रतिशत रह जाना यह बताता है कि मंदी का असर गहरा रहा है। यह बीते छह साल में सबसे धीमी विकास दर है। हालांकि अर्थव्यवस्था में सुस्ती के चलते जीडीपी में गिरावट का अंदेशा था, लेकिन पाँच प्रतिशत का आंकड़ा कहीं अधिक चिंतित करने वाला है। सरकार उन कारणों से अनभिज्ञ नहीं हो सकती जिनके चलते अर्थव्यवस्था की रफ्तार धीमी पड़ती जा रही है। ये था सत्तर WPM और अब टाइम है अस्सी WPM का। सत्तर WPM में एक जगह थोड़ा सा मिस हो गया था क्योंकि रीज़न तो पता ही है कि इसकी स्क्रीन पर एक थोड़ा सा डॉट है, काला सा धब्बा। चलिए अस्सी WPM स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट होगा ठीक तीन सेकंड बाद।
दस सरकारी बैंकों के विलय का फैसला बैंकिंग सुधार की दिशा में एक बड़ा कदम है। ऐसे किसी फैसले का एक अरसे से इंतजार किया जा रहा था, क्योंकि देश में दो दर्जन से अधिक सरकारी बैंक होने का कोई औचित्य नहीं बनता। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की दस बैंकों का विलय चार बैंकों में करने की घोषणा का मतलब है कि अब देश में एक दर्जन सरकारी बैंक ही रह जाएंगे। चूंकि चार पांच सरकारी बैंक ही पर्याप्त माने जा रहे हैं, इसलिए देखना यह है कि भविष्य में बैंकों की संख्या में और कटौती होती है या नहीं। जो भी हो, कम से कम अब यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि सरकारी बैंक उन समस्याओं से न ग्रस्त होने पाएं जिनके चलते एक तरह से उनका दिवाला निकल गया। शेष सरकारी बैंकों को न केवल एक दूसरे से बल्कि निजी क्षेत्र के बैंकों से भी प्रतिस्पर्धा करनी चाहिए। इससे भी जरूरी यह है कि उन्हें जनता के पैसे से खुद को उबारे जाने की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। इसी के साथ यह भी आवश्यक है कि वे बेजा राजनीतिक हस्तक्षेप से मुक्त रहें और कर्ज बांटने का काम इस तरह करें कि उसे वसूल भी कर सकें। हालांकि सरकार यह भरोसा दिला रही है कि सरकारी बैंकों के एनपीए में सुधार आया है, लेकिन इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि फंसे कर्ज की वसूली अभी भी चिंता का विषय बनती रहती है। इस चिंता से तभी मुक्त हुआ जा सकता है जब सरकारी बैंकों को फंसे कर्ज के मामले में जवाबदेह बनाया जाएगा।
इसके लिए जरूरी हो तो नियम कानूनों में बदलाव किया जाना चाहिए। बैंकों में विलय की घोषणा एक ऐसे समय हुई जब अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर में भारी गिरावट सामने आई। चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में विकास दर घटकर पाँच प्रतिशत रह जाना यह बताता है कि मंदी का असर गहरा रहा है। यह बीते छह साल में सबसे धीमी विकास दर है। हालाँकि अर्थव्यवस्था में सुस्ती के चलते जीडीपी में गिरावट का अंदेशा था, लेकिन पाँच प्रतिशत का आंकड़ा कहीं अधिक चिंतित करने वाला है। सरकार उन कारणों से अनभिज्ञ नहीं हो सकती जिनके चलते अर्थव्यवस्था की रफ्तार धीमी पड़ती जा रही है। उसे इन कारणों का निवारण प्राथमिकता के आधार पर करना होगा और इस क्रम में सबसे पहले यह देखना होगा कि लोगों की क्रय शक्ति कैसे बढ़े। उपभोक्ता मांग बढ़ाने के कारगर उपायों के साथ सरकार को आर्थिक सुधारों को भी नए सिरे से गति देनी चाहिए, क्योंकि तभी उन कदमों का सही लाभ मिलेगा जो हाल के दिनों में अर्थव्यवस्था को बल देने के लिए उठाए गए हैं। ये था 80 WPM और अब समय है 90 WPM का। तो जो लोग 90 WPM लिखते हैं वो यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। 90 WPM स्टार्ट करेंगे ठीक तीन सेकंड बाद। दस सरकारी बैंकों के विलय का फैसला बैंकिंग सुधार की दिशा में एक बड़ा कदम है। ऐसे किसी फैसले का एक अरसे से इंतजार किया जा रहा था, क्योंकि देश में दो दर्जन से अधिक सरकारी बैंक होने का कोई औचित्य नहीं बनता। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की दस बैंकों का विलय चार बैंकों में करने की घोषणा का मतलब है कि अब देश में एक दर्जन सरकारी बैंक ही रह जाएंगे। क्योंकि चार पांच सरकारी बैंक ही पर्याप्त माने जा रहे हैं, इसलिए देखना यह है कि भविष्य में बैंकों की संख्या में और कटौती होती है या नहीं। जो भी हो, कम से कम अब यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि सरकारी बैंक उन समस्याओं से ना ग्रस्त होने पाएं जिनके चलते एक तरह से उनका दिवाला निकल गया। शेष सरकारी बैंकों को न केवल एक दूसरे से बल्कि निजी क्षेत्र के बैंकों से भी प्रतिस्पर्धा करनी चाहिए। इससे भी जरूरी यह है कि उन्हें जनता के पैसे से खुद को उबारे जाने की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। इसी के साथ यह भी आवश्यक है कि वे बेजा राजनीतिक हस्तक्षेप से मुक्त रहें और कर्ज बांटने का काम इस तरह करें कि उसे वसूल भी कर सकें। हालांकि सरकार यह भरोसा दिला रही है कि सरकारी बैंकों के एनपीए में सुधार आया है, लेकिन इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि फंसे कर्ज की वसूली अभी भी चिंता का विषय बनती रहती है। इस चिंता से तभी मुक्त हुआ जा सकता है जब सरकारी बैंकों को फंसे कर्ज के मामले में जवाबदेह बनाया जाएगा। इसके लिए जरूरी हो तो नियम कानूनों में बदलाव किया जाना चाहिए। बैंकों में विलय की घोषणा एक ऐसे समय हुई जब अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर में भारी गिरावट सामने आई। चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में विकास दर घटकर पाँच प्रतिशत रह जाना यह बताता है कि मंदी का असर गहरा रहा है। यह बीते छः साल में सबसे धीमी विकास दर है। हालांकि अर्थव्यवस्था में सुस्ती के चलते जीडीपी में गिरावट का अंदेशा था, लेकिन पाँच प्रतिशत का आंकड़ा कहीं अधिक चिंतित करने वाला है।
सरकार उन कारणों से अनभिज्ञ नहीं हो सकती जिनके चलते अर्थव्यवस्था की रफ्तार धीमी पड़ती जा रही है। उसे इन कारणों का निवारण प्राथमिकता के आधार पर करना होगा और इस क्रम में सबसे पहले यह देखना होगा कि लोगों की क्रय शक्ति कैसे बढ़े। उपभोक्ता मांग बढ़ाने के कारगर उपायों के साथ सरकार को आर्थिक सुधारों को भी नए सिरे से गति देनी चाहिए, क्योंकि तभी उन कदमों का सही लाभ मिलेगा जो हाल के दिनों में अर्थव्यवस्था को बल देने के लिए उठाए गए हैं। तो ये था 90 WPM और अब समय है 100 WPM डिक्टेशन का, जो कि मैडम रिकॉर्ड करेंगी, क्योंकि आप लोगों की रिक्वेस्ट है, कमेंट मैंने काफ़ी पढ़े हैं, तो आप लोगों का कहना है कि फीमेल वॉइस भी ज़रूरी है, तो हम आगे प्रयास करेंगे कि कुछ डिक्टेशन मेल वॉइस हो, कुछ फीमेल वॉइस। तो चलिए 100 WPM डिक्टेशन रिकॉर्ड करेंगे।
सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। दस सरकारी बैंकों के विलय का फैसला बैंकिंग सुधार की दिशा में एक बड़ा कदम है। ऐसे किसी फैसले का एक अरसे से इंतजार किया जा रहा था, क्योंकि देश में दो दर्जन से अधिक सरकारी बैंक होने का कोई औचित्य नहीं बनता। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की दस बैंकों का विलय चार बैंकों में करने की घोषणा का मतलब है कि अब देश में एक दर्जन सरकारी बैंक ही रह जाएँगे। चूँकि चार पाँच सरकारी बैंक ही पर्याप्त माने जा रहे हैं, इसलिए देखना यह है कि भविष्य में बैंकों की संख्या में और कटौती होती है या नहीं। जो भी हो, कम से कम अब यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि सरकारी बैंक उन समस्याओं से न ग्रस्त होने पाए जिनके चलते एक तरह से उनका दिवाला निकल गया। शेष सरकारी बैंकों को न केवल एक दूसरे से बल्कि निजी क्षेत्र के बैंकों से भी प्रतिस्पर्धा करनी चाहिए। इससे भी जरूरी यह है कि उन्हें जनता के पैसे से खुद को उबारे जाने की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। इसी के साथ यह भी आवश्यक है कि वे बेजा राजनीतिक हस्तक्षेप से मुक्त रहें और कर्ज बांटने का काम इस तरह करें कि उसे वसूल भी कर सकें। हालाँकि सरकार यह भरोसा दिला रही है कि सरकारी बैंकों के एनपीए में सुधार आया है, लेकिन इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि फंसे कर्ज की वसूली अभी भी चिंता का विषय बनती रहती है। इस चिंता से तभी मुक्त हुआ जा सकता है जब सरकारी बैंकों को फंसे कर्ज के मामले में जवाबदेह बनाया जाएगा। इसके लिए जरूरी हो तो नियम कानूनों में बदलाव किया जाना चाहिए। बैंकों में विलय की घोषणा एक ऐसे समय हुई जब अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर में भारी गिरावट सामने आई। चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में विकास दर घटकर पाँच प्रतिशत रह जाना यह बताता है कि मंदी का असर गहरा रहा है। यह बीते छह साल में सबसे धीमी विकास दर है। हालाँकि अर्थव्यवस्था में सुस्ती के चलते जीडीपी में गिरावट का अंदेशा था, लेकिन पाँच प्रतिशत का आंकड़ा कहीं अधिक चिंतित करने वाला है। सरकार उन कारणों से अनभिज्ञ नहीं हो सकती जिनके चलते अर्थव्यवस्था की रफ्तार धीमी पड़ती जा रही है। उसे इन कारणों का निवारण प्राथमिकता के आधार पर करना होगा और इस क्रम में सबसे पहले यह देखना होगा कि लोगों की क्रय शक्ति कैसे बढ़े। उपभोक्ता मांग बढ़ाने के कारगर उपायों के साथ सरकार को आर्थिक सुधारों को भी नए सिरे से गति देनी चाहिए, क्योंकि तभी उन कदमों का सही लाभ मिलेगा जो हाल के दिनों में अर्थव्यवस्था को बल देने के लिए उठाए गए हैं। सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है 110 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन की।
स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। दस सरकारी बैंकों के विलय का फैसला बैंकिंग सुधार की दिशा में एक बड़ा कदम है। ऐसे किसी फैसले का एक अरसे से इंतजार किया जा रहा था, क्योंकि देश में दो दर्जन से अधिक सरकारी बैंक होने का कोई औचित्य नहीं बनता। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की दस बैंकों का विलय चार बैंकों में करने की घोषणा का मतलब है कि अब देश में एक दर्जन सरकारी बैंक ही रह जाएँगे। चूँकि चार पाँच सरकारी बैंक ही पर्याप्त माने जा रहे हैं, इसलिए देखना यह है कि भविष्य में बैंकों की संख्या में और कटौती होती है या नहीं। जो भी हो, कम से कम अब यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि सरकारी बैंक उन समस्याओं से न ग्रस्त होने पाए जिनके चलते एक तरह से उनका दिवाला निकल गया। शेष सरकारी बैंकों को न केवल एक दूसरे से बल्कि निजी क्षेत्र के बैंकों से भी प्रतिस्पर्धा करनी चाहिए। इससे भी जरूरी यह है कि उन्हें जनता के पैसे से खुद को उबारे जाने की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। इसी के साथ यह भी आवश्यक है कि वे बेजा राजनीतिक हस्तक्षेप से मुक्त रहें और कर्ज बांटने का काम इस तरह करें कि उसे वसूल भी कर सकें। हालाँकि सरकार यह भरोसा दिला रही है कि सरकारी बैंकों के एनपीए में सुधार आया है, लेकिन इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि फंसे कर्ज की वसूली अभी भी चिंता का विषय बनती रहती है। इस चिंता से तभी मुक्त हुआ जा सकता है जब सरकारी बैंकों को फंसे कर्ज के मामले में जवाबदेह बनाया जाएगा। इसके लिए जरूरी हो तो नियम कानूनों में बदलाव किया जाना चाहिए। बैंकों में विलय की घोषणा एक ऐसे समय हुई जब अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर में विकास गिरावट सामने आई। चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में विकास दर घटकर पाँच प्रतिशत रह जाना यह बताता है कि मंदी का असर गहरा रहा है। यह बीते छह साल में सबसे धीमी विकास दर है। हालाँकि अर्थव्यवस्था में सुस्ती के चलते जीडीपी में गिरावट का अंदेशा था, लेकिन पाँच प्रतिशत का आंकड़ा कहीं अधिक चिंतित करने वाला है।
सरकार उन कारणों से अनभिज्ञ नहीं हो सकती जिनके चलते अर्थव्यवस्था की रफ्तार धीमी पड़ती जा रही है। उसे इन कारणों का निवारण प्राथमिकता के आधार पर करना होगा और इस क्रम में सबसे पहले यह देखना होगा कि लोगों की क्रय शक्ति कैसे बढ़े। उपभोक्ता मांग बढ़ाने के कारगर उपायों के साथ सरकार को आर्थिक सुधारों को भी नए सिरे से गति देनी चाहिए, क्योंकि तभी उन कदमों का सही लाभ मिलेगा जो हाल के दिनों में अर्थव्यवस्था को बल देने के लिए उठाए गए हैं। डिक्टेशन समाप्त हुआ। आ, एक जगह यानी मैंने यहाँ पे अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर में भारी भारी की जगह कुछ और बोल दिया था, भारी गिरावट वहाँ पे थी। अगर आपने डिक्टेशन लिखा होगा तो आपको याद होगा, भारी गिरावट ही या वृद्धि गिरावट आई थिंक मैंने बोल दिया था। एक ही वर्ड है, भारी की जगह कुछ और। तो चलिए ये डिक्टेशन समाप्त हुआ और ऐसे ही डिक्टेशन आपको मिलते रहेंगे प्रतिदिन मॉर्निंग में छः बजे। तो डिक्टेशन को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।